हेलो यूट्यूब फामिली वल्कम बाग तू माई यूट्यूब चानल किनी व्लोग्स तो मैं आ गई हूँ एक और इंट्रेस्टिंग सा विडियो लेकर जिसमें कि मैं आपको दिखाने जा रहे हूँ एक बजटेट बेड्रूम मेक ओवर जो कि मैंने किया है मीशो और इसमें आपको कोई भी बेड नहीं मिलेगा फ्लोर बेड के साथ मैं आपको इसका मेक ओवर दोंगी तो यह है इसका बिफॉर लोग तो चलिए करते हैं स्टार्ट तो यह आ गई हूँ मैं जाडू लेकर और सबसे पहले मैंने यहां पर सारा जाडू मारा और डस्टिंग कर दिन पहले हम सबसे पहले इस कार्पिट को प्लेस कर देते हैं इसके अगर मैं साइज की बात करूं तो इसका जो साइज है वो है 4x8 जो काफी अच्छे साइज में आपको मिल जाता है देखिए अगर मैं इस कार्पिट को लगा रही हूँ तो लगभग पूरा ही रूम इसस कवर ही हो गया है देन यहां पर हम प्लेस करेंगे यह दोनों मैट्रेस अभी तक हमने न एक के उपर एक मैट्रेस रखा हुआ था बट अब हम इसे सिंगल सिंगल प्लेस करेंगे तो चलिए जल्दी से मैंने प्लेस कर देती हूँ यह है मेरा फर्स मैट्रेस जिस पे मेरी मम मैंने अपना घरेलू कवर लगा रखा है देन उसके बाद हमने दूसरा मैट्रेश भी प्लेस कर दिया तो यह जो मैट्रेश का साइज है यह है तुरी बाई सिक्स का एक मैट्रेश है तो दोनों मैट्रेश मिलाकर सिक्स बाई सिक्स हो जाते हैं इसके उपर मैंने यह वाटर पड़े उनसे बचने के लिए मैंने इसके उपर यह प्रोटेक्शन लगा दी है और देखो वह दूसरी तरफ से फसा हुआ था जल्दी जल्दी मैंने फिर इसके उपर इसको इस तरीके से लगाया और बेस्टिंग अबाउट देस प्रोटेक्शन का वर इस यह मैंने एक उसके प्लाइब करने के बाद आगाए हम इस को प्लाइब पर अपना बंजारा माकेट वाला मिरर अन देन एक प्लांट लगा दिया थोड़ा एस्थेटिक सा लुक देने के लिए और ये मेरा मेकप का सारा सारा समान मेरा निया सिस्टर का है वो ज्यादा तर यूज करती है वह स्किं केर कहा यह कर पाती है देन बारी आती है दूसरे बाले कॉर्णर की यहां पर मैंने जल्दी से कॉर्णर को क्लीन कर दिया और ना एक कि ये दिवाली पर इसका सारा ही घर का पेंट होना है, तो इस रूम का भी तब ही होगा, देन मैंने जल्दी से इसको fast forward में इसको paste कर दिया, ये wallpaper है, जो आजकर आर्क वाला system चलता है ना, ये उसी का wallpaper है, जो आपको हाथ से नहीं बनानी पड़ती, क्योंकि मेरा paint का वो हाल बहुत खराब है, actually मुझे wallpaper लगाना भी ठीक से नहीं आता, उसमें भी मैंने इसमें भी गड़बर कर दी, वो आप देखी सकते हो, वीडियो में की गड़बर हो चुकी है, तो इस गड़बर को चुपाते हुए, मैंने जल्दी जल्दी इसको वो किया, and fast forward में कर दिया, ताकि आपको पता ना लगे, मैंने क्या-क्या कारणामा कर आए, और बाद में मेरे घरवाले भी वीडियो देखेंगे, उनको भी मेरे कारणामों की खबर ना हो, इसको लगाने के बाद मेरे दो-चार प्लान्स थे, बट वो कैंसल हो गए, क्योंकि वो हो नहीं पाता, घरवाले करने नहीं देते, तो इसलिए मैंने सिम्पली इसको पेस्ट किया, जल्दी जल्दी fast forward में, जल्दी आपको दिख रहा है ना, इतनी जल्दी मैंने किया नहीं था, करने में बहुत टाइम लगा था, देन इसको पेस्ट करने के बाद, मैंने एक बार इसको finally मार मूर के देख लिया, कि कहीं से ये निकल तो नहीं रहा है, देन ये चेक करते हुए, कि कहीं से इसका कुछ कारनामा हो तो नहीं रहा है, मैंने देखा नहीं, ये सही है, देन मैंने इसका पेपर बाहर फेक दिया, और मैं ले आई अपना ये table lamp, जो मुझे बहुत ही जादा प्यारा है, बट इसकी कोई कदर ही नहीं है, मेरे घरवालों को लगाने ही नहीं देते है, देन इसको मैंने इस कॉर्णर पर लगाया, और इसके शेल्फ पे अपने अलग-अलग planters लगा दिये, ये क्राकलिंग वास मेरा बहुत ही जादा फेवरेट है, और उसके नीचे मैंने लगाया Amazon से ओडर किया वास, और उपर एक छोटा सा प्लांट है, अब बारी आती है Amazon से ओडर किये वे curtains की, मैंने इस घर के color combination को ध्यान में रखते हुए, जो कि ये red और white है, मैंने teal color के curtains मंगा है, the reason behind ordering the teal curtains is, जो ये matte है, ये भी teal color का था, तो मैंने सोचा combination करते हुए teal मंगा दे, बट अपना दिमाग सही से ना चलाते हुए, मैंने order कर दिये थे 4x9, जिबकि मुझे चाहिए थे 4x8, तो चलिए अब जो आ गया, आ गया अब इने लगा के देख लेते हैं, बाद में इनको alter कर वा लेंगे, ऐसा ऐसा सोच कर मैंने इने लगा दिया, तो चलिए, अगर मैं इसके fabric की बात करूँ, तो fabric बहुत ही जाद अच्छा है, और बेस्ट फिंग इस, ये black out curtain है, तो चलिए, चुटकी में इसे लगा देते हैं, लगाने की अग जैसे ही कोशिश करी, तो देखा की curtain rod निकालनी पड़ेगी, क्योंकि उसकी जो side वाला था, वो मैंने गड़बर कर दी, तो फिर मैंने यहाँ पर लगाई, एक table जो मेरी side table है, उस पर चड़ी, क्योंकि बाहर से कौन staircase लाता, तो मैंने सोचा, जुगाड वाला काम चल रहा है, तो चली अभी भी जुगाड कर देते, इस जुगाड के साथ, मैंने दोनों ही curtains को लेते हुए, पहले अपनी rod को नीचे निकाल लिया, और यह जो पुराने brown वाले curtains है न, यह मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, बट कुछ नहीं कर सकते भाई, घरवालों की पसंद है, तो मैंने इने जल्दी से हटाया, और यह side का मैं तोड चुकी हूँ, जिसे मैंने ठिकाने लगा दिया, और यह जो पुराने curtains थे, उन्हें हटा के, यह तील कलर के curtains लगा दिये, मुझे यह combination अच्छा लगा, actual में न, मैंने यह combination Pinterest से चेक किया था, ज्यादा knowledge नहीं है, मुझे color combinations की, तो मैंने online चेक किया, तो तील कलर अच्छा लग रहा था, red के साथ, तो मैंने तील कलर के order कर दिया, and the best thing about these curtains, आप देख सकते हैं, बाहर कितनी light है, बेट यह curtain लगाते ही, सारी light cover up हो गई, which means, this will give 100% light blockage, and यह कोई भी sponsored video नहीं है, यह curtains actually मैं मुझे अच्छे लगे, then मेरी बेहन ने यह दिवाली पर bed sheet ली थी, करोल बाग से, वहाँ पर काफी अच्छी bed sheet market है, वहाँ से लीती, बट लगाने का time नहीं मिला, तो मैंने सुचा आज लगा देते हैं, then मैंने उसकी यह floral print वाली, अच्छी सी bed sheet लगा दी, majorly white color के कपड़े, white color की चीज़े मुझे नहीं दी जाती है, क्योंकि मैं कहीं भी हाथ पे निशान भिशान लगा देती हूं, बट आज मैंने ले ली, वीडियो बनानी है इसलिए, तो उन्होंने दे भी दी, क्योंकि उन्हें जल्दी से काम निपटवाना था, उनको यह था निपटा ले और उसके बाद, जल्दी से यहां से निकल ले, तो फिर मैंने जल्दी से इसको डेकोरेट करने के लिए, उससे मांग लिया, जल्दी जल्दी यह बेटशीट लगा दी, अग्गेले काम करना पड़ा, बुलाया था मैंने मुम्मी को, बट मुम्मी नहीं आई, करने तो मैंने सुचा ठीक है, मैं खुदी जल्दी जल्दी लगा दूँगी, तो चलिए फास्फ़वर्ड में इस बेटशीट को लगा देते, अगर आपके भी मतलब, अगर मैं इसके साइज की बात करूँ, तो मुझे बेटशीट काफी अच्छी लगी, करोल बाकी, क्योंकि यह जो 108 का साइज है, यह कॉटन की बेटशीट है, और इसका साइज काफी जादा अच्छा है, देन मैंने मम्मी के जो यह कुशिन्स थे, यह लगा दिये, यह कुशिन्स पे पहले से एक कवर लगा हुआ है, मैंने उसी के ओपर दूसरा कवर लगा दिया, और यह हो गए कुशिन्स तयार, पिलो काफी जादा सुन्दर लग रहे थे, एक्सपेक्टेड नहीं था, बट अच्छे लग रहे थे, तो फिर मैंने पिलो लगा दिये, मेरे पास कुछ कुशिन्स भी थे, जो सिक्स्टीन बाई सिक्स्टीन के आते हैं, वो मैंने थोड़ी देर में लगा दूँगी, अब चलते हैं, इधर वाले साइट कॉर्नर पे, जो यह टेबल रखा हुआ है, इसके लिए मैं बाहर से जाके, मुम्मी के प्लांट्स उठा कर ले आई, जो अगर एक भी गमला तूट जाता, तो मेरी खैर नहीं थी, बट मैंने फिर भी ले लिया रिस्क, देन मैंने यहाँ पर एक क्या बुलते हैं, स्नेक प्लांस, और छोटे छोटे तीन बुद्धा वाले, वो मेरे अपने थे, उनका डरनी था, यह वे वाल की, वाल डेकोर की, तो मैंने इसे भी उपन कर लिया, यह इसमें न, दो और प्रोड़क्स थे, बट मुझे अभी एक ही उज़ करना था, तो चलिए उसी की उपनिंग कर लिए, यह बलाक एंड गोल्डन कलर के हैं, एक्सपेक्टेड थोड़ा बड़ा साइज था, बट इतना बड़ा आया नहीं, तो कोई बात नहीं, छोटे से ही काम चला लेते, मुझे लगा था, बड़ा साइज आएगा, पूरी वाल कवर हो जाएगी, बट वाल कवर नहीं हो पाई, तो जितनी कवर हो पा रही है, मैंने उतनी कर लिए, सोचा अभी के लिए लगा देते हैं, बाद में देख लेंगे, कुछ और और कर लिया जाएगा, तो ये जल्दी से इसको मैंने पेस्ट किया, इसके पीछे आपको डबल साइडे टेप मिल जाता है, थ्री एम टेप नहीं मिलता, बट नॉर्मल वाला जो येलो टेप आता है, वही था, उसी से मैंने इसे पेस्ट कर दिया वॉल पे, और ये अच्छे से पेस्ट हो गया, अभी तक तो नहीं उतरा है, अगर आगे उतरता है, तो भी मैं आपको बता दूँगी, ये थोड़ा सा टेड़ा सा लग गया था, फिर मुझे बाद में रेलाइज हुआ कि ये टेड़ा है, मैंने सीधा करने की जितनी कोशिश होई, उतना कर दिया, बट बाकी मैंने ऐसे ही रहने दिया, अब इसके बाद जो बाकी दो थे, वो मैंने अपनी तरफ से पूरे ट्राइ करें, कि बिल्कुल सीधे लग जाएं, देखिए मैंने इसको लिकालने की कोशिश करी, जितना सीधा हो पाया, उतना सीधा कर दिया, इन तीनों को लगाने के बाद, साइड में जो ग्रीन कलर के आर्टिफिशल हैंगिंग प्लांट्स आते हैं, उनको लगाने की सोचिया, तो चलिए उनको भी लगाते हैं, पहले इनको तीनों को पेस्ट कर लेते हैं, इसके अगर मैं साइज की बात करूँ, और ये जो कितने के मुझे कॉस्ट किये, ये सारी ही चीज़े आपको साइड में स्क्रीन शॉट्स देख जाएंगे, आप उन पे चेक कर लेना, क्योंकि एग्जाट प्राइज अभी मुझे याद भी नहीं है, इनको लगाने के बाद, मैंने कैसे इसका फाइनल लुक रिवील किया है, जो प्लांट से वो मैंने बाद में लगाई है, वो भी आपको देखने को मिल जाएगा, अब देखते हैं, फाइनल लुवील कैसा लग रहा है, इसमें मैंने कुछ कुछिंस ओल प्रेस कर दिया है, आप देख सकते हैं finally इसका output कैसा आया है उस room को इस room में change करने में मुझे 2-3 घंटे लगे थे और ममी औरो को डाटने में अब आप देख सकते हैं इस room का final look कैसा लग रहा है अगर आपको यह look पसंद आता है तो don't forget to like and subscribe my channel and अगर आपको कुछ कमिया लगती है तो आप comment करके मुझे बता सकते है and यह जो उपर wall shelves लगे वे हैं वो भी मैंने मीशो से order किये थे पुरानी किसी वीडियो में आपको देखने को मिल जाएगा और इन सभी products का detail review भी आपको मिल जाएगा तो चलिया आप enjoy कीजिये final look at this room का and मैं चलती हूँ आज के लिए बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आई तो don't forget to share it with your friends and family also if you like the products you can check all the product links in the description box bye bye take care